नमस्कार, बहुत स्वागत आपका। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। G20 सम्मेलन की तैयारियां पूरी हो चुकी है, राजधानी दिल्ली सज चुकी है दुल्हन की तरह। राजधानी दिल्ली की तैयारी जोरों शोरों पर, और इस बीच हमारे प्रधानमंत्री Narendra Modi का जो स्केड्यूल है वो काफी व्यस्त होने वाला है। दर्शकों आपको बता दें, आज से ही बैठकों का दौर शुरू हो चुका, मेहमानों के आने का दौर भी शुरू हो चुका। अलग-अलग मेहमानों के लिए लगातार अधिकारियों की तैयारी भी तेज हो गई है। और इस बीच आपको बड़ी खबर बता देते हैं, यहां प्रधानमंत्री Narendra Modi 15 देशों के राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ मुलाकात करने वाले हैं, डिनर पर मिलेंगे। इसके साथ द्विपक्षीय वार्ता प्रधानमंत्री Narendra Modi करते नजर आएंगे। 15 देशों में कौन-कौन से वो देश शामिल है वो मैं आपको एक बार बता देती हूं। और इस बीच दिल्ली में G20 सम्मेलन की पूरी तैयारियां हो चुकी है। इसके साथ मैं आपको बता दूं, परमाणु हमले से भी कैसे निपटा जाए इसका भी भारत इंतजाम कर चुका है। देश की तरक्की का आज वो दिन है जिसको इतिहास में याद किया जाएगा कि भारत में मेजबानी हुई थी G20 की। इसको लेकर INDIA गठबंधन के तमाम नेता ये कह रहे हैं भारत मेजबानी कर रहा है, ये हर देशों की बारी आती है और इसमें भारत आगे आ रहा है। मतलब देखिए, भारत के बढ़ते कदम के साथ विपक्षी गठबंधन के नेताओं को भारत की तारीफ अच्छी नहीं लग रही है। केवल सब नेता यही बोल रहे हैं कि सारे देशों की बारी आती है, इस बार भारत की आई है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, अचंभे की बात नहीं है। आपको मैं बता दूं, भारत मजबूत हो गया और होने वाला है, इसकी चर्चा तेज हो रही है जब देश के राष्ट्राध्यक्ष भारत को एक मित्रता के रूप से देखते नजर आ रहे हैं। 15 देशों के राष्ट्राध्यक्षों के साथ प्रधानमंत्री की द्विपक्षीय मीटिंग होने वाली है, जहां पे आपको बता दें इस बीच विभिन्न नेताओं के साथ बैठकों का दौर करते नजर आएंगे देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi. और ये जो बैठक का दौर है दर्शकों, आज से शुरू होकर 10 सितंबर तक चलेगा, जब तक G20 की मीटिंग होगी देश के अंदर। मेहमान आ रहे हैं, लगातार मेहमानों के आने का सिलसिला तेज हो चुका है और कल ये सिलसिला और तेज हो जाएगा। आपको बता दें कि 8 सितंबर को पीएम एलकेएम में मॉरिशस, बांग्लादेशी, अमेरिका के नेताओं के साथ द्विपक्षीय मीटिंग करने वाले हैं। इसके बाद 9 सितंबर को G20 बैठक के अलावा PM Modi Britain, Japan, Germany, Italy जैसे राष्ट्र अध्यक्षों के साथ द्विपक्षीय मुलाकात करते नजर आएंगे। और इस बीच समझौता होगा, तमाम बात होगी, मीटिंग्स होगी, जलवायु परिवर्तन, इसके साथ व्यापार का मुद्दा, इसके साथ सीमाओं से निपटने का मुद्दा, कौन-कौन से देशों में कौन-कौन सी बातें वो चल रही है, कौन-कौन सी वो फंसने वाली बातें हैं जिससे देश में तनाव है। ऐसे देशों में तनाव के बाद सभी देश आपस में मिलकर एकजुट होकर समाधान निकालेंगे, इसकी भी चर्चा तेज होगी। आपको मैं बता दूं कि pm modi को अब उस नजर से देखा जा रहा है कि वह पृथ्वी के शक्तिशाली नेता हैं, उभर कर आए हैं और इन सालों में, बीते 5 सालों में pm modi का जो कद बढ़ा है, विदेशी आज यहां आ रहे हैं, इस बात की गवाही यह है।
आगे मैं आपको बता दूं, 10 सितंबर की बात की जाए तो फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रो के साथ वर्किंग लंच मीटिंग करते नजर आएंगे प्रधानमंत्री Narendra Modi. कनाडा के एक अलग बैठक भी करेंगे और कोमोरोस, तुर्की, संयुक्त अरब अमीरात, दक्षिण कोरिया, ईयूईसी, ब्राजील और नाइजीरिया के साथ भी इन दिन वो द्विपक्षीय मीटिंग करते नजर आने वाले हैं। तो pm modi का जो ये शेड्यूल है काफी ज्यादा बिजी होने वाला है। अमेरिकी एनएसए का बयान सामने आया है। देखिए आपको मैं वो भी बताती हूँ क्या कहा है अमेरिकी एनएसए जैक सुलिवन ने। उन्होंने राष्ट्रपति बाइडन के साथ वो भारत पहुंच रहे हैं। उन्होंने कहा कि G20 सम्मेलन देखिए किस आधार पर टिका हुआ है, मैं आपको बता देती हूँ। जलवायु परिवर्तन जो मैंने आपको बताया, ऊर्जा को कैसे सुरक्षित किया जाए और इसके साथ खाद्य सुरक्षा, सार्वजनिक सामान वितरण जैसे प्रमुख आर्थिक मुद्दे, कौन कौन से देशों में कौन कौन से वो सामानों का वितरण होता है, आयात निर्यात पर जोर देना है। इसके साथ आपको बता दें व्यापार को मजबूत करना है, किसी भी देश का व्यापार हो उसको मजबूती देनी है, इस बात पर चर्चा होगी। इसके साथ प्रमुख आर्थिक मुद्दों पर यह बहस होने वाली है, बहस मतलब चर्चा होने वाली है, यह सुखद चर्चा होगी और पहली बार भारत मेजबानी कर रहा है, इससे अधिक सुखद खबर भारत के लिए अब तक कुछ भी नहीं हुई थी। आगे मैं आपको बता दूं, यहां पर कहा जा रहा है कि आर्थिक मुद्दों पर वैश्विक नेताओं का साथ मिलना यह भी बड़ी बात होगी देश के लिए, जहां पर सहयोग करने का एक महत्वपूर्ण अवसर भारत को मिलेगा। अन्य देशों के आर्थिक मुद्दे पर भारत को सहयोग करने का इस बार पूर्ण रूप से अवसर मिलने वाला है, जो द्विपक्षीय मीटिंग प्रधानमंत्री अन्य देशों के राष्ट्रीय अध्यक्षों के साथ करते नजर आएंगे। उन्होंने देखिए क्या कहा, अमेरिकी एनएसए ने क्या कहा, जैक सुलिवन ने, उन्होंने कहा कि उन लक्ष्य पर हमारा काम है जो बदलाव ला सकती है। शिखर सम्मेलन में चीन की गैर भागीदारी के बीच में भी बातचीत हुई है। चीन जो गैर भागीदार है इस सम्मेलन में, आपको बता दें कि इस सम्मेलन में अमेरिकी एनएसए ने कहा कि चीन की भागीदारी के बारे में चिंताओं के बावजूद हम G20 के माध्यम से वैश्विक मुद्दों से निपटने की अपनी प्रतिबद्धता पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। वैश्विक मुद्दों से कैसे निपटा जाए, देश में किस तरीके से तरक्की होगी, अन्य देशों के साथ भारत का भी कद बढ़ेगा, इस पर चर्चा तो होगी, जिस पर अमेरिकी एनएसए ने बयान दिया। आपको बता दें दर्शकों, किस तरीके से अधिकारियों की पूरी तैनाती, G20 का अंदाजा आप ऐसा लगाइए, तैयारी किस कदर हुई होगी कि परमाणु हमले की भी तैयारी तेज हो गई है। दिल्ली के एम्स अस्पताल में इसकी पूरी जानकारी है, पूरी तैयारी है। और आपको बता दें क्या खास है, 40 बेड यहां पर ट्रॉमा सेंटर ने रिजर्व रखे हैं, जिसमें कुछ आईसीयू है, मतलब अगर कुछ भी दिक्कत हुई, जो पूरे देश इसके लिए प्रार्थना कर रही है कि ना हो, अब इसके लिए तैयारी तेज हो गई है। आपको बता दें, मकसद केमिकल, बायोलॉजिकल, रेडियो एक्टिव या फिर न्यूक्लियर अटैक जैसी किसी भी समस्या से इमरजेंसी के लिए तैयार होने पर निर्भर है। यानी इमरजेंसी के तौर पर किस तरीके से भारत मेजबानी कर रहा है तो मुद्दों के साथ निपटा जाए, इसके लिए ट्रॉमा सेंटर में 40 बेड अभी से ही रिजर्व करके रख दिए गए हैं। अलग अलग देशों के राष्ट्राध्यक्ष आपको भारत में इस बीच दिखाई देने वाले हैं। दुल्हन की तरह राजधानी दिल्ली सजा दी गई है और वहां पे अद्भुत शिल्पकारी का नजारा पूरे दिल्ली में नजर आ रहा है। दर्शकों आपको बता दें, गुरुवार सुबह एक ड्रिल किया गया जिसमें डॉक्टरों ने स्पेशल एरिया की पड़ताल की। इमरजेंसी हालात में किस तरीके से बाहर के मेहमानों को रखा जाएगा, देश के मेहमानों को रखा जाएगा। इसके साथ एक्सपर्ट्स की माने तो न्यूक्लियर इमरजेंसी के लिए तैयार रहना बेहद जरूरी है। ऐसे बड़े मौकों में देखिए कई ऐसे देश विरोधी तथ्यों, देश विरोधी संगठनों, देश विरोधी ताकतें जो हैं वो एक्टिव हो जाती हैं ताकि ये G20 सम्मेलन जो है वो ठीक तरीके से ना हो पाए और बैठकों में कुछ गड़बड़ हो। तो इससे निपटने के लिए सरकार तत्पर है, तैनात है। अधिकारी वहां पर आपको बता दें लगातार दौरे पर हैं, किस तरीके से वहां पर पूरी सुलभता होनी चाहिए, मेहमानों का पूरा स्वागत जोरदार तरीके से होना चाहिए और मेहमानों को कोई दिक्कत ना हो। अगर कोई अटैक होता है उसके लिए भी तत्परता से भारत तैयार है लड़ने के लिए। तो देखिए भारत हर मायने में अब मजबूत होता दिखाई दे रहा है। जहां पर आगे मैं आपको बता दूं, विस्फोटकों के संपर्क में आने पर भी किस तरीके से हालातों में क्विक एक्शन लेना है उसकी तैयारी भी भारत के अधिकारी कर रहे हैं जोरों शोरों पर। और देखिए यही हुआ कि हमला अगर होता है तो सेना भी तैयार रहेगी, सेना के लिए पूरी तैयारी करा दी गई है और G20 summit के लिए ऐप भी बनाया गया। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने इसकी जानकारी दी। जहां आपको बता दें सरकार के सभी मंत्रियों की बुधवार को मीटिंग हुई थी और बीते दिन मीटिंग में ये प्रेजेंटेशन दिया गया G20 को लेकर, साथ ही G20 app को लॉन्च किया गया। और आपको बता दें अधिकारियों ने बताया कि केंद्रीय मंत्रिपरिषद की बैठक में प्रधानमंत्री Narendra Modi ने उनसे G20 India mobile app download करके विदेशी गणमान्य व्यक्तियों के साथ बातचीत के दौरान इसके अनुवाद, अन्य विशेषताओं का बेहतर इस्तेमाल करने को कहा। तो अधिकारियों को पूरी तैयारी करा दी है प्रधानमंत्री Narendra Modi ने। तत्परता से भारत तैयार है। मेहमानों के स्वागत में दो पक्षीय मीटिंग, 15 देशों के साथ प्रधानमंत्री मीटिंग करते नजर आएंगे। व्यापार का मुद्दा, आर्थिक मुद्दा, इसके साथ जलवायु परिवर्तन और देश का कैसे विकास हो, इस पर चर्चा तेज होगी। काफी सुखद ये खबर। G20 सम्मेलन अब भारत का एक बार फिर से झंडा ऊंचा होता दिखाई दे रहा है। देखने वाली बात होगी, मीटिंग का दौर शुरू होने वाला है और ये 10 सितंबर तक चलेगा। देखिए इसके रिजल्ट्स कैसे आते हैं, हम सबको उसका इंतजार रहेगा। उस पर भी मैं आपको अपडेट देती नजर आऊंगी। बने रहिए।